नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारी यूट्व चैनल सरोज स्टोमिन आज हम बात करने वाले हैं सपने में किंदर को आसरिवाद देते वे देखना कैसा होता है सुब संकेत होता है या फिर ऐसुब संकेत होता है हमारे हिंदु धर्म में किंद्रों के आसरिवाद और किंद्रों के स्राब के बारे में बखुबी से बताया गया है लोग किंद्रों के आसरिवाद के लिए तरस्ते हैं क्योंकि पुरानी के कथाओं के अनुसार जब भगवान रामचंदर जी 14 वर्स के लिए वनवास गए थी उस समय सभी लोग रामचंदर जी के लिए विलाब करने लेगे लेकिन उस समय किंदर ही थे जिनकी दिलों में रामचंदर जी के लिए विशे से भगती थी जब रहम चंदर जी तोधा वर्स का वनवास से काट कर वापिस आये तो जिन किंद्रों को छोड़ गए थे वही किंद्र उनकी रहा देख रहे थे और सभी लोग अपने घर बार को देखने में वेश्थ थे तभी भगवान ने उनकी अनूठी भगति देखकर किंद्रों को आश्रिवाद दी दिया कि आप मेरे हदे के सबसे करीब हैं आप जब किसी विक्ति को आश्रिवाद देंगे तो उन लोगों पर शक्षात मेरी करपा होगी जिस से उनके परिवार में सुक शान्ती और वेभव होगा तभी लोग किंद्रों के आश्रिवाद के लिए तरस्ते हैं इसके साथ ही लोग किंद्र के सराब से विवस्ते हैं जितना परभावी उनका आश्रिवाद होता है उतना प्रभावी उनका स्राब भी होता है दोस्तो वास्तविक के जीवर में किन्रों के आश्रिवाद का बहुत ज़्यादा महत्व है दोस्तो बात करते हैं सपने की अगर सपने में आपको कोई किन्र आश्रिवाद देता हुआ दिखाई देता है तो इस सपना हमारे लिए बहुत ज़्यादा लापधाइक माना जाता है दोस्तों आप सपने में एक किंदर को देखते हैं किंदर को देखते ही आप उसकी तरफ बढ़ते हैं तो किंदर आपको आश्रिवाद दे देता है यह सपने में एक किनर के पेर पड़ते हैं और किनर आपको आश्रिवाद दे देता है तो यह सपना हमारे लिए बहुत ही सुब संकित माने जाता है ये सपना इस बात का संके देता है कि आने वाली दुनों में आपको थोड़ी सी मेहनत करने पर बड़ी कामया भी मिल सकती है आपको अपनी मेहनत को लगातार जारी रखना होगा हमें पता है कि किनर यूँ किसी को आश्रिवाद नहीं देते हैं जब किनर का मन राजी होता है तभी किनर हमें आश्रिवाद देते हैं अगर आप बिमार चल रहे होते हैं उस दोरन आपको ये सपना आता है तो इसका अर्थ है कि आने वाली दिनों में आपकी बिमारी जल्दी ठीक हो जाएगी अगर किनर आसरिवाद देते समय आपको आसिस भी दे रहे हैं तो इसका आर्थ है कि आने वाले दिनों में आपकी आयू लंबी होने वाली है आपको इस सपने से खुश होना चाहिए अब बात करते हैं सपने में किनर के आसरिवाद को ठुकराना कैसा होता है दोस्तो आप सपने में किंदर के आश्रिवाद को ठुकरा देते हैं तो ये सपना आपके लिए ऐसुब संकेते माना जाता है ये सपना आपके घमंड और एहंकार को बताता है कि वर्तमान समय में आपको धन दोलत का नशा है इसलिए आप किसी भी व्यक्ति को महत्वय नहीं दे रहे हैं अगर आप सपने में अपने घमंड सवरूप किंदर के आश्रिवाद को ठुकरा देते हैं तो इसका अर्थ है कि आने वाली दिनों में आप से वो लोग नाराज हो सकते हैं जिनकी बलबुते पर आप इतने सफल वने हैं हो सकता है आपको घमंड सवरूप अपने प्यार को छोड़ना पड़ सकता है अब बात करते हैं सपने में किंदर का सराप देना कैसा होता है दोस्तों जिस परकार किंदर की दुआ खाली नहीं जाती उसी परकार किंदर का सराप या किंदर की बद्धुआ भी खाली नहीं जाती सपने में आप देखते हैं कि आपके घर कोई किंदर आया है आप उस किंदर को नाराज कर देते हैं तो ये सपना हमारे लिए ऐसुब संकेत माना जाता है तो इस अपना इस बात का संकी दिता है कि आने वाले दिनों में आपको अपमान का सामना करना बढ़ सकता है हो सकता है कि आपके हातों से कोई ऐसा काम हो जाए जिसके कारण आपकी बनी बनाई इज्जत मिटी में मिल जाए तो दोस्तो इस सपने के बाद आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अपने हातों से किसी ऐसे व्यक्ति का अपमान ना हो जाए जिसे हम बेकार समझते हैं लेकिन उस व्यक्ति का हमारी जीवन में बहुत बड़ा महत्तु है दोस्तो आज हमने जाना कि सपने में किंदर का आश्रिवाद को टुकराना कैसा होता है दोस्तो आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई सपने के साथ तब तक की लिए जै हिंदी जै भारते धन्यवाद दोस्तों